नमस्कार स्वागत आप सभी का हमारे विशेश कारिक्रिम ग्राउंड रिपोर्ट में मैं हूँ प्रीती आज हम आपको दिखाएंगे क्यूं खत्रे में हैं जंगर साथी गौर करेंगे स्वास्ते विवस्था की हालत पर इसके लावा हफते के मुद्दे में घरेलू कामगार का निर्देश महिला संगठनों की मिली जूली प्रतिक्रिया बड़ी विकास परियोजनाओं से जंगलों को खत्रा घट रही है वन भूमी उत्तरा खंड में सबसे जादा नुकसान डॉक्टरों की कमी से स्वास्ते विवस्था लचर, इलाज में भारी दिक्कते, ग्रामीर इलाकों में हालत जादा खरा और बुनियादी सोविधाओं से महरूम है सेक्यूरिटी गार्ड्स, ना काम के घंटे, ना वेतन तै, कुशल श्रमिक का दर्जा होने के बावजूद बदहाल सुप्रीम कोट ने दहेज विरोधी कानून के दुरुपियों के मामले में चिंता जटाई है कोट ने कहा है कि दहेज उत्पीडन के मामलों में आरूप की पुष्टी के बगएर गिरफतारी ना की जाए इसके लावा कोट ने हर जिले में परिवार करल्यान समिती बनानी का भी निर्देश दिया है महिला संगठनों ने इस पर मिली जुली प्रतिक्रिया दी है दहेज उत्पीडन का मुकदमा दर्ज होते ही अब सीधे गिरफतारी नहीं होगी एक मामले की सुनवाई के दोरान सुप्रिम कोट ने आईपीसी की धारा 498 एका दुरुप्योग रोकने के लिए ये निर्देश दिये अदालत ने कहा है कि इस तरह के मामलों में आरोपों की पुष्टी के बगेर गिरफतारी नहीं होनी चाहिए क्योंकि निर्दोश व्यक्तियों के मानवा धिकारों की अंदेखी नहीं की जा सकती इस मामले पर महिला संगटनों ने मिली जुली प्रतिक्रिया दिये है सुप्रिम कोट ने दहेज उत्पीडन मामलों को देखने के लिए हर जिले में एक या एक से अधिक परिवार कल्यान समीती बनाने के निर्देश दिये है सुप्रिम कोट ने कहा है कि समीती की रिपोर्ट आने के बाद ही गरफतारी होनी चाहिए उससे पहले नहीं सुप्रिम कोट ने लीगल सर्विस अथोरिटी से कहा है कि तीन सदस्य समीती के कामकाज का आकलन जिला जज समय समय पर करेंगे अब ये कितने तक सक्सेस्फुल होगा नहीं होगा ये पता नहीं है बड़ जिस तरीके से कमिटी इन्होंने फॉर्म करी है और कहाए कि डेली लीगल सर्विसे अथॉरिटी और एक ऐसी लोकल कमिटी बनेगी और किस किसम के लोग होंगे साथ ही अब सरकार ने दहेज और घरेलू हिंसा के जूटे मामलों में सताये गए पुर्षों को भी रास्ट्रे महिला आयोग में शिकायत करने का मौका देने की पहल की है केंद्रे महिला और बाल विकास मंत्री मेंनका गांधी ने इस बारे में रास्ट्रे महिला आयोग की अध्यक्ष ललिता कुमार मंगलम को पत्र लिखा है इसमें कहा गया है कि दो सब्ताह के अंदर ऐसे पुरुशों के लिए राश्ट्रे महिला आयोग के शिकायत के ओनलाइन सिस्टम में एक अलग विंडो बनाया जाए हालांकि NCW अधिकारियों ने कहा है कि ये कदम उन दिशा निर्देशों के खिलाफ है जिन पर आयोग आधारित है दिली से ग्राउंड रिपोर्ट के लिए नविक्रम और आये इसी पर हम बात करते हैं ललिता कुमार मंगलम से जो कि राश्ट्रे महिला आयोग की अध्यक्ष है ललिता जी बहुत बहुत शुक्रिया राजे सबा टीवी के साथ जुनने के लिए आपका सुप्रीम कोर्ट के निर्देश पर आपकी प्रतिक्रिया देखिए सुप्रीम कोर्ट ने जो निर्देश दिया है उसे समझने की ज़रोत है उन्होंने अपने नजर्ये से ये दिया है पर इसके पीछे जो ये कहता है कि फैक्ट है कि इस लौका मिस्यूस हो रहा है इसके पीछे जो कारण है वो शायद वो समझने पाया और मैं तो मतलब मानती हूँ कि जिस PIL के उपर इधो ने ये ज़र्जमेंट दिया है उसमें ज़रूर ये लिखा नहीं होगा ज्यादा तर महिला है जो हमारे देश में पुलिस स्टेशन तक पहुँचती है कोई भी कंप्लेंट के साथ पर इक्जामपल उदारत है राश्य महिला आयोग में जो साल में 23 से पर 65,000 कंप्लेंट आते हैं उन में से 60% domestic violence पारिवारिक हिंसा पर है अभी पारिवारिक हिंसार का जो कानून है उसमें लॉयर्स का कोई मतलब रोल ही नहीं है तो जब महिला पुलिस स्टेशन जाती है वहाँ भी वहाँ हमेशे ये कहा जाता है क्यों आप क्यों आ रहे हैं ये पारिवारिक मामला है ये डालते हैं तो हम आपको रिलीफ दिलवा देंगे और फिर आक्शली इसी कारण से और इसी मतलब इसी बैक्ग्राउंड के ये महिला जो डेस्परेट है वो इस कानून का दुरोप्योग होता है अब सुप्रीम कोट अपने नजरिये से जो उन्होंने कहा है शायद एक हट तक ठीक है परंतो जो इसकी पीछे क्यों ये कानून मिस्यूज हो रहा है इस पर हमें रिसर्च करनी चाहिए जरूर और कोट को भी इसका मतलब इसको संगीन में लेते हुए उनको कुछ और रेकम कोई भी महिला कोई भी आदमी आँ महिला अगर कोई उन पर कुछ अत्यासार हो तो पहले जाते हैं अगर वहाँ उन्हें रिलीफ ने मिलते हैं तो यह क्यों ऐसे हो रहा है यह जानकर कोट कोई इसके बारे में भी कुछ करनी चाहिए तो इस तरह के रेकमेंडेशन कोट की दिये जाएं, क्या इससे लेकर आप लोग की तरफ से कोई कदम उठा जाएगा, कोई पहल की जाएगी? फिलाल बहुत बहुत शुक्रिया आपका, ललिता कुमार मंगलम हमाया साथ जूडने के लिए और इस्तमाम बातशीत के लिए तो जाहिर तोर पर सुप्रीम कोट के निर्देश के बाद जैसाम ने ललिता को भी सुना, मिली जूली प्रतिक्रिया आएं, तमाम महिला संगठनो की तरफ से आ रही हैं, आएए फिलाल आगे बढ़ते हैं, जंगल खत्रे में हैं और बीते 30 साल में विकास पर्योजनाओं के नाम पर बड़े पैमाने पर जंगलों की कटाई हुई है, इस दोरान और द्योगिक पर्योजनाओं के नाम पर तमाम तरह की प्रोजेक्स की गए, इस से इनसान और जानवनों दोनों को खत्रा है, उत्रा खंड से अमारे खास ग्राउंड रपोर्ट जंगल खत्रे में है, पिछले तीन दशक में भारत में करीब 15,000 वर किलोमीटर जंगल शेत्र अतिक्रमन की भेट चड़ गया है इन इलाकों में 23,716 ओध्योगिक परियोजनाएं लगी और उन से 14,000 वर किलोमीटर जंगल पर बाद हुआ, सबसे ज़्यादा जंगल खनन ने निगला उसके बाद रक्षा और पन बिजली परियोजनाओं का नंबर आता है वंगवाने के मामलोग उत्राखंट पहले, पंजाब दूसरे और हरियाना तीसरे स्थान पर है देश में पेडों और जंगल का कुल शेत्र फल 7,94,246 वर किलोमीटर है जो कुल भोगोलिक इलाके का 24,1,6 प्रतिशत है हाल में देश में पेड और वन का दाइरा बढ़ाने की खबरे आई हैं लेकिन लंबी अवधी को ध्यान में रखें तो जंगल घटे हैं हालिया आकडों के मुताबिख 2013 से 2015 के बीच पेडों और वन के समगर शेत्रफल में 5,081 वर किलोमीटर का इजाफा हुआ लेकिन 1880 से 2013 के बीच भारत में जंगल का शेत्रफल 40 फीसिदी कम हो गया वन सरक्षन कानून के तहत स्थानी लोगों को जंगल को हानी पहुचाने के लिए दंडित किया जाता है जबकि उत्राखन के बहुत से लोगों के लिए बन उतपाद आजीविका का साधन है दूसरी तरफ औद्योगीक मकसदों के लिए उप्योग लकड़े के गयर कानूनी कटाई और अवैद खनन के कारण वन शेत्र का हरास जारी है इससे हो रहे नुकसान को तभी सीमित किया जा सकता है जब हरास के अनुपात में नए जंगल लदाए जाएं जेनेटिक मॉडिफिकेसन से फोरेश्ट कबर इस तरह से बढ़ सकता है कि हमारी जो कम उम्र में पकने वाली जो प्लांटी स्पीसीज हैं जेनेटिक मॉडिफिकेसन के तुरू इन में जड़ और जो इसका तना है काफी तेजगती से बढ़ता है जिसकी वज़े से हम इसको आसानी से एक तो मतलब नर्सरी में प्लांट कर सकते हैं और नर्सरी में अगर ये अच्छी मातरा में ग्रो हो जाते हैं तो इसको फान फिल्ट तक पहुचाने में बहुत आसानी हो जाती है भारती वन सर्वेक्षन के मताबिख 2015 में उत्राखंड में कुल 24,240 वर किलोमेटर वन शेत्र था ये 2013 की तुल्ना में 268 वर किलोमेटर कम था एक अनुमान के मताबिक साल 2025 तक भारत में 300 स्क्वेर किलोमेटर से ज़्यादा का फॉरेस्ट कवर खतम हो चुका होगा डिफॉरेस्टेशन की वज़े से भारत के एन्वल रेंफॉल पर भी असर पढ़ रहा है अगर डिफॉरेस्टेशन इसी गती से चलता रहा और हमने कोई कदम नहीं उठाया तो स्थिती बच से बत्तर हो जाएगी उत्राखंट से कैमरापरसन अश्विनी कुमार के साथ क्राउन रिपोर्ट के लिए कृती मिश्टा राध्यसभा टीवी और आएए इसे पर हम सीधे बात करते हैं अपने समवाता कृती मिश्टा से हमासाथ नियूजरूम में मौझूद है कृती जंगलों के अंदर धुन कटाई हम जानते हैं कि जलबायों परिवर्तन ग्लोबल वामिंग का सबसे बड़ा कारण है और खासकर अगर उत्राखंट की बात करें तो हाल में आई इतनी बड़ी तबाही और गाए बगाहे भूस खलन की चोटी बड़ी घटनाए इतने खतनाक स्तर पर हालात हैं इस समय देखे पृती 2013 के बाद जो उत्राखंट की तराजदी हुई उसके जो स्टाडी की गई कि सबसे ज़ादा इंपक्ट जो पड़ा है जो सबसे ज़ादा नेगिटिव इंपक्ट पड़ा है आपको जान के हैरानी होगी कि वो सबसे ज़ादा उन एरियास में हैं जहां पर सब से ज़ादा जंगलों की कटाई हुई है पितोरा गड़ हो गया कुमाओं हो गया या गड़वाल हो गया इन सारी एरियास में लगातार फॉरिस्ट को काटा गया है चाहे वो परियोशना के लिए हो आपको पता है कि हाइड्रो एलेक्रिक पार प्रोजेक्स बहुत सारी लग है उसको देव भूमी जाता है तो लगातार होटेल्स लांड यूज चेंज करके उसको अग्रिकल्चर से कमर्शल बनाकर होटेल्स बनाए दिये जाते हैं अन्रेगिलेटिड अग्रिकल्चर हो रहा है लेकिन एक बहुत बड़ा एक जो नाच्रल फैक्टर भी है जो फॉरि जो है वो गिर जाते हैं इनी सारे रीजन्स की वज़े से लगातार जो फॉरिस कवर है वो उत्राखंड का या फिर पूरे देश का कहें वो घरता जा रहा है जो एक बड़ी समस्य है और हाली में हमने देखा था उत्तराखंड के जंगलों में आग भी लगी तीस तरह की कोई उमीद दिख रही है ताकि इस पर लगाम लग सके जी देखे क्यांपा अक्ट बना था पारलिमेंट से जो कॉम्पसेंटरी अफॉरिस्टेशन फंड प्लानिंग अन अथॉरिटी मैनेश्मेंट जो है उसके तहतल राजियों को केंदर सरकार से पैसा मिलता है उत्राख जो फ्लोरा और फोना हैं उसका जो पूरा एक सेटप है उसको बिगाड रहे हैं हम उनके टरिटरी में घुसते जा रहे हैं फिर वो चाहे वो टाइगर्स की टरिटरी हो या फिर मगी की टरिटरी हो यह बहुत इंपोर्टेंट है कि किस तरह से हम कंस्ट्रक्शन जो आप forest में लगाएं और वो बहुत जल्दी cultivate किया जा सके, बहुत जल्दी वो बढ़ सके और forest का cover जो है उसको बढ़ा सके, तो ऐसे कई चीजों पर शोध हो रहा है, जैसा कि आपने forest cover की बात कई, वो सबसे बड़ा उसका reason है, pine, जो pine पेड होता है, जो बहुत ही एक indigenous है, उसकी जो पतियां होती है, वो गिर जाती है, जो वो collect होती है, तो friction से उन्ट में आग लगती है, और forest fire हो जाती है, उसको collect करके, electricity generation का भी काम हो रहा है, ताकि forest fire से भी, जो forest को नुकसान होता है, उसको रोका जासे है, बिल्कुल, कृती और देखी तो उत्तरा खंड में ही नहीं, बलकि देश के लगबक हर राज़ी अंधादुन जो वनों की कटाई हो बहुत बड़ा चिंता का विश है, फिलाल बहुत बहुत शुक्रिया, आपका हमाई साथ बातचीत के लिए, और प्रक्ति हमें पहले ही विनाश के संकेत कई बार दे चुकी है, और पूरे दु में तो हालात और भी जादा खराब हैं में 1681 मरीजों पर सिर्फ एक डॉक्टर है जो अपेक्षित संख्या से बेहत कम है, राश्ट्रिय स्वास्ते मिशन के रिपोर्ट के मताबिक सर्जरी, स्त्री रोग और शिशु रोग जैसे चिकित्सा के बुनियादी क्षेत्रों में 50 फीस्दी डॉक्टरों की कमी है, ग्र विश्वस्पास्ते संख्या पर डॉक्टरों की संख्या, बिहार में महज, 10 से 15, उत्तरप्रदेश, जारखन, राजस्थान, असम और मेगाले में 16 से 20, 36 गड मद्धप्रदेश, गुजरात, तरपुरा, हर्याना और ओडिशा में 21 से 23, तो पशिम मंगाल, हिमाचल प्रदेश, पंजाब, नगालेंड और महराश्र में 24 से 35 के बीच है, सरकार ने नाशनल रूरल हेल्थ मिशन और नाशनल अर्बन हेल्थ मिशन नामक दो योजनाएं जरूर शुरू की, लेकिन अभी तक जमीन पर पूरी तरह से इनका लाव नहीं पहुँच पाया है. दिल्ली से ग्राउंड रिपोर्ट राज्यसभा टीवी और फिलाल रुखेंगे एक छोटी से ब्रेक के लिए ब्रेक के बाद देखिए. बुलंद होसले की अनोखी कहानी चराग है, हवाव में देखिए. I really enjoyed the film, the performances especially, enjoyed them a lot. All the actors have done really, really well. काफी feeling आती है इसको, और एक alternate reality है, और मुझे बहुत ही अच्छी बिच्छी बिच्छी और सबका काम बहुत अच्छी था था, I really enjoyed it. It was very informative, very historic और मुझे लगा कि जिन लोगों को शायद बहुत information नहीं है about this time and this freedom movement, it's really like a very entertaining history lesson. अजादी का एक बहुत बड़ा दस्तावेश है ये फेल, तो ये जरूर जरूर लोगों को देखनी चाहिए. और अब हफ़ते का मुद्दा. धनी परिवार जिन श्रमिकों के सहयता लेते हैं, उनमें निजी सुरक्षा गार्ड भी शामिल है. सरकार ने निजी सुरक्षा गार्डों को कुशल श्रमिकों का दर्जा दिया हुआ है. बावजुत इसके जादतर निजी सुरक्षा गार्ड असनुथित शेत्र में आते हैं. इन लोगों के काम के घंटे भी तै नहीं हैं, साथ ही ये लोग बुनियादी सुविधाओं से भी महरूम हैं. अश्रफ बिहार के एक छोटे से गाउं से आएं हैं. दिल्ली में एक जानी मानी निजी सुरक्षा गार्ड कंपनी में काम करते हैं, इनके काम के आड़ घंटे तै हैं. लेकिन लगभग रोज ही इनहें बारा घंटे की शिफ्ट में काम करना पड़ता है. ना कोई तैशुद अच्छुटियां हैं और ना ही बिमार होने पर उनकी कंपनी इलाज की सुविधा महिया कराती है. निजी सुरक्षा गार्डों के जिम्में कई सरकारी और निजी संस्थानों की सुरक्षा है. भारत सरकार ने हाल में निजी सीकुरिटी गार्डों को कुशल और सश्थास्था सुरक्षा गार्डों और सुरक्षा सूपरवाईजरों को अत्याधिक कुशल श्रमिक का दर्चा दिया है. निउन्तम वेतन कारून के तहट कुशल श्रमिक के लिए 15,000 रुपए और अत्याधिक कुशल श्रमिक के लिए 25,000 रुपए का निउन्तम महिंताना तैय है. देश में करीब 1000 निजी सेक्यूरिटी गार्ड कंपनियां रजिस्टर्ड हैं. प्राइविट सेक्यूरिटी गार्ड के तौर पर लगभग 70 लाख लोग काम करते हैं. लेकिन उन्में से 3 फीसिली गार्ड ही संगटित शेतर में आते हैं. ये वो गार्ड हैं जो रजिस्टर गार्ड और कंसर्ण सेक्यूरिटी गार्ड उस पर सरकार को ध्यान देना चाहिए. अभी क्या होता है? कैश दे देते हैं, कैश में साइन किसी और पर करा लेते हैं और देते कुछ और हैं. सुरकषा गार्ड के संगटनों की मांग है कि केंदर सरकार के देशा निर्देशों पर राज्यों में फ़ॉरण अमल किया जाए. इन गाइडलाइंस के तहट सुरकषा गार्डों की नियुनतम मज़धूरी तैए है. अब तक कई राज्यों नियुनतम वेतन तैए किया है, लेकिन उनमें एक रूपता नहीं है हाकिकत यही है कि जब तक सभी निजी सेक्यर्टी गार्ड संगरित शेत्र का हिस्सा नहीं बनते तब तक उन्हें सोशल सेक्रिटी हासिल नहीं हो सकेगी दिल्ली से ग्राउंड रिपोर्ट के लिए परणव को सामी उत्रप्रदेश सरकार 2018 तक प्रदेश की 69,000 ग्राम पंचायतों को ODF यानि खुले में शौच से मुक्त घोशत करने का दावा जता चुकी है लेकिन इटावा में ODF घोशत हो चुके गाउं की हकीकत यह है कि यहां अभी भी लोग खुले में शौच के लिए जाने को मजबूर है हमारे खास रिपोर्ट इटावा का दतावली गाउं कागजों पर तो ODF यानि खुले में शौच मुक्त हो चुका है लेकिन हकीकत कुछ और ही बया करती है लोग अभी भी खुले में शौच करने के लिए मजबूर है ग्रामिनों का आरोप है कि गाउं में 50-20 घरों में ही शौचा ले बने है प्रदान और अधकारियों की बज़े है अपने अपने लोगों को दे रहा है दो अजार रुपए में इटावा में 471 पंचायतें और 685 राजस्प गाउं है इनमें 20 गाउं ODF घोशित हो चुके हैं लेकिन उन गाउं की हालत भी दतावली जैसी ही है जबकि प्रशासन के पास ग्रामीनों की शकायत का कोई तसली बख्ष जवाब नहीं है इस अभ्यान के तहट केंडर और राज्य सरकार की ओड से 12,000 रुपए एक शौचाले के लिए मंजूर किये जाते हैं गाउं के हर घर में शौचाले बनने के बाद संबंधित अधिकारी इसकी जाच करते हैं फिर गाउं को खुले में शौच से मुक्त घोशित किया जाता है मगर इटावा जिले में जो सूरत सामने आई है उससे ओडियफ गाउं घोशित करने की पूरी प्रक्रिया पर ही सवाल उठना लाजमी है इटावा से ग्राउंड रुपोर्ट राज्य सभा टीवी और अब एक पन्ना जिसमें आज एक निज़र भारत के परमाणू शक्ती बनने की यात्रा पर भारत सरकार ने 1954 में एक अलग परमाणू विभाग की स्थापना की 1956 में मुंबई में भारत के पहले परमाणू रियक्तर की स्थापना हुई दरसल ये एशिया का पहला परमाणू रियक्तर था इसके बाद भारत में अनेक परमाणू उर्जा संयंत्र इस्थापित हुए इन सायंत्रों को पर्थम परधान मंत्री पंडित जवाहलाल नहरू की दूर दर्शिता का परिणाम समझा जाता है पंडित नहरू मानते थे कि परमाणू उर्जा दुनिया के सामाजिक, आर्थिक और राजनितिक जीवन में एकरांती लाएगी इस तरह भारत दुनिया के पहले विकास्चील देशों में से था जिसने परमाणू उर्जा के महत्व को समझा आज़ादी के एक साल बाद ही महान परमाणू वैग्यानिक होमी जहांगीर भाबा की अध्यक्ष्टा में परमाणू उर्जा आयोकी स्थाप न वी जायोक सीधे प्रधान मंत्री के निर्देशन में काम करता था और अब कहानी एक असाधारन जजबे की भुपाल के अनल तामरकर एक हादसे का शिकार हुए जिसके बाद उनके दोनों हाथ काटने पड़े लेकिन उनके होसले परास नहीं हुए वो आटो रिक्षा चलाते हैं और रोजाना बेखवाफ होकर कई लोग उनके आटो की सवारी करते हैं 47 वर्षी अनल तामरकर और उनका छोटा सा परिवार देखकर हैरानी होती है कि जिस शक्स के दोनों हाथ आदे कटे हुए हूँ वो गाड़ी कैसे चला रहा है लेकिन ये कहानी इनकी हिम्मत और हौसले की है इसलिए जो मुसाफिरेने जानते हैं वो बेख़ौफ होकर इनके आटो में बैठते हैं कई साल पहले अपने घर में पाइप उठाते वक्त ये बिजली के तार की चपेट में आ गये थे उस हाथसे में जान तो बच गई लेकिन इने अपने हाथ कटवाने पड़े इसके बावजूद तामरकर ने हिम्मत नहीं हारी और परिवार के भरन पोर्शन के लिए फिर आटो चलाने का फैसला किया घर में कोई कमाने खाने वाला नहीं है तो बच्चा पढ़ाई कर रहा है तो मुझे ही सब करना पड़ा था जवाबदारी मेरे घर की जवाब मेरे उपर ही है सब मुझे में तो पैक्टिस करना पड़ी है उसका फिर में रोट पर आ गया हूँ इतने बड़े हाथ से का शिकार होने के बावजूद अनिलतामरकर ने अपने परिवार को कोई दिक्कत नहीं होने दी बच्चे की पढ़ाई नहीं रुकने दी और वो हताश नहीं हुए बलके संगर्श किया और जीत कर दिखाया इस अनो के साहस से आज वो सब के लिए एक मिसाल बन कर उभरे हैं भोपाल से ग्राउंड रिपोर्ट राज्यसभा टीवी और इसे के साथ ग्राउंड रिपोर्ट के आज की सफर में फिलहाल इतना ही इजाज़त दीजे नमस्कार